इस मंदिर को तोड़ने पर उतराखंड में आई थी भयानक आपता जानिये क्या है पूरा रहसे भारत में कई ऐसे मंदिर हैं जिनका रहसे का आज तक पता नहीं चल सका है ऐसा ही एक रहसे में मंदिर उतराखंड में हैं उत्राखंड में स्थित धारी देवी माता के मंदर का रहस्य आज भी सबको चौकाता है मान्निता है कि धारी देवी माता के मंदर में लगी मूर्ती दिन में तीन बार अपना रूप बदलती है मान्निता है कि मंदर की मूर्ती सुबा एक कन्या की तरह दिखती है दुपहर में एक युफ्ती की तरह और शाम होते होते मंदर की मूर्ती किसी बूड़ी महिला के रूप में नजर आने लगती है बता दे धारी देवी मंदर उत्राखंड के श्री नगर से 14 किलोमीटर दूद स्थेत है इस मंदर को बहुत ही चमतकारी मंदर माना जाता है इस मंदर के चमतकार को देखकर लोगों को बहुत हैरानी होती है पराणे कथाओं के अनुसार धारी देवी मंदिर एक बार भीशन बाड में बह गया था इस दोरान मंदिर में मौजूद माता की मूर्ती भी बह गई थी ये मूर्ती धारों गाउं के पास स्थित चटान से टकरा कर रुग गई थी मान्यता है कि इस दोरान मूर्ती से एक आवाज निकली थी इस आवाज ने गाउवालों को मूर्ती स्थापित करने का निर्देश भी दिया था इसके बाद गाउवालों ने वहां माता का मिंदर बनवाया था वही साल 2013 में उत्राखंड में भीशन बाड आई थी इस आपदा में हजारों लोग मारे गए थे मान्यता है कि माता के मंदर को तोड़ा गया था और मूर्ती को उसके मूल स्थान से हटा दिया गया था इसी वजह से उत्राखंड में भयानक आपदा है थी लोग बताते हैं कि धारा देवी मंदर की प्रतीमा को 16 जुन 2013 की शाम को अपने मूल स्थान से हटा दिया गया था इसके कुछी घंटों के बाद राज्य में भीशन आपदा आ गई थी